हेलो फ्रेंड्स, आज मैं HockeySkillTest के अंतर्गत
Schmithals French hockey test and Harban's Shingh hockey test के बारे में डिटेल में बताऊंगी। दोस्तों, इसके पहले मैं सभी स्किल टेस्ट के बारे में बता चुकी हूँ। Soccer test, basketball skill test, badminton skill test, volleyball skill test, tennis skill test, इन सभी के बारे में जानने के लिए आप चैनल के टेस्ट एंड मेजरमेंट्स के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स TGT, PGT, KVS, NVS का सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सीरीज दिए जा रहे हैं।
उसका प्रैक्टिस करना ना भूलिएगा।
तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक HockeySkillTest के बारे में जानते हैं डिटेल में। तो दोस्तों, इसके अंतर्गत दो टेस्ट आइटम्स को मुख्य रूप से जाना जाता है, Schmithals and French hockey test and Harban's Shingh hockey test. इसमें Harban's Shingh hockey test बार बार पूछा जाता है दोस्तों, इसलिए इसमें Harban's Shingh hockey test के बारे में पूरे डिटेल में बताऊंगी एंड फ्रेंच हॉकी टेस्ट के बारे में इंपॉर्टेंट चीजें। तो दोस्तों, इसके अंतर्गत Schmithals and French hockey test and Harban's Shingh hockey test आता है। इसको आप शॉर्ट में एस चालीस छप्पन बोल सकते हैं। एस से Schmithals French Hockey Test 1940 में और एस से Harban's Shingh hockey test 1956 में। तो सबसे पहले बात करते हैं Schmithals and French hockey test के बारे में। तो दोस्तों, यह टेस्ट बनाया गया कॉलेज वुमेन के लिए। 1940 में मार्गरेट Schmithals एंड एस्थर फ्रेंच ने इसको बनाया और इसको जनरल हॉकी प्लेइंग एबिलिटी मापने के लिए बनाया गया। इसमें तीन टेस्ट आइटम्स आते हैं। पहला the dribble, dodge, circular tackle and drive, दूसरा गोल शूटिंग, तीसरा फील्डिंग एंड ड्राइव। एंड दोस्तों दूसरा है, दूसरा टेस्ट आइटम है Harban's Shingh hockey test. इसके बारे में बार बार पूछा जाता है कि Harban's Shingh Test किस स्किल से रिलेटेड है, तो हॉकी से। किस खेल से रिलेटेड है, तो हॉकी से। और दोस्तों ये भी पूछा जाता है फ्रेंच टेस्ट किससे संबंधित है, तो आपको इसका नाम याद रखना विशेष जरूरी है। तो दोस्तों Harban's Shingh hockey test 1956 में बनाया गया और इसका प्रकाशन उन्नीस सौ उनसठ में किया गया। यह कॉलेज स्तर के गर्ल्स एंड बॉयज दोनों के लिए बनाया गया है। इसका पर्पज है ड्रिबलिंग एंड शूटिंग की एबिलिटी एंड कैपेबिलिटी को मापना।
इसमें इक्विपमेंट क्या क्या जरूरत होती है? इसमें hockey stick, whistle, stop watch, Indian club, hockey, goal post आदि की जरूरत होती है। इसमें दो टेस्ट आइटम्स आते हैं। पहला है dribbling and shooting set shooting test और दूसरा है ड्रिबलिंग एंड हिटिंग टेस्ट। सबसे पहले हम बात करेंगे ड्रिबलिंग एंड शूटिंग टेस्ट के बारे में। दोस्तों, इसका टेस्ट एरिया जो होता है, इसमें हॉकी मैदान में जो डी होता है, टॉप डी, वो सोलह गज की होती है, ठीक है। तो हॉकी मैदान का जो डी होता है सोलह गज का, उसको लिया जाता है और डी के गोल पोस्ट के मध्य से 45 अंश पर दोनों तरफ टॉप डी पर दो गज का बॉक्स बनाया जाता है। ये बॉक्स डी की लाइन पर एक गज बाहर और एक गज अंदर होता है, अंदर की तरफ होता है। एक और बॉक्स 90 अंश पर गोल पोस्ट के मध्य पर बनाया जाता है, यानी कुल तीन बॉक्स बनाए जाते हैं। बॉक्स के दो गज की दूरी पर एक मार्क बनाते हैं। इन सभी मार्क के पीछे दो दो गेंद रखी जाती है। हॉकी गोल पोस्ट प्रमाणिक मानक अनुसार उसकी लंबाई चार गज यानी कि तीन दशमलव छः छः मीटर होता है और उसकी ऊंचाई सात गज होता है। गोल पोस्ट पर पीछे नंबर लगे होते हैं, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। गोल पोस्ट में जो चित्र है वो 18 इंच की ऊंचाई व लंबाई ऊंचाई और लंबाई चार गज होनी चाहिए। अब बात करते हैं टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन के, इसको कैसे कराया जाता है। तो सबसे पहले खिलाड़ी दाहिने साइड से गेंद को शुरू करता है, फिर जो खिलाड़ी यानी प्रतिभागी होता है वो बॉक्स से पीछे बने मार्क जहां पर गेंद रखी गई है दो, वहां से ड्रिबल करते हुए उस बॉक्स में बॉक्स में लाएगा, फिर उस बॉक्स के अंदर से गेंद को हिट करेगा। जिस नंबर पर गेंद टकराती है वही उसका स्कोर लिखा जाता है। प्रत्येक खिलाड़ी को प्रत्येक बॉक्स में दो गेंद हिट करनी होती है, यानी कुल छह गेंद हिट करनी होती है। हिट की गई गेंद यदि किसी दो नंबर के बीच में लगती है तो खिलाड़ी को दोनों में जो बड़ी संख्या होगी उसे दिया जाता है। जैसे चार और पांच के बीच में गेंद टकराती है तो खिलाड़ी को पांच नंबर स्कोर लिखा जाएगा। यदि गेंद बोर्ड के ऊपर से निकलती है तो जिस नंबर के ऊपर से निकलेगी गेंद और खिलाड़ी को वही स्कोर लिखा जाएगा।
यानी प्रत्येक खिलाड़ी को दो ट्रायल दिए जाते हैं और दोनों ट्रायल के बीच में 30-30 सेकेंड का रेस्ट दिया जाता है। अब बात करते हैं स्कोरिंग की। तो प्रत्येक खिलाड़ी को छह शूट दिए जाएंगे, छह शूट में प्राप्त अंक जोड़ दिए जाएंगे, यानी दोनों ट्रायल सर्वश्रेष्ठ होगा वही उसका स्कोर होगा, बेस्ट स्कोर होगा। अब बात करते हैं ड्रिबलिंग एंड हिटिंग टेस्ट की। Harban's Shingh hockey test में दो टेस्ट आइटम हैं, ड्रिबलिंग एंड शूटिंग टेस्ट जिसको मैं बता चुकी। अब बात करूंगी ड्रिबलिंग एंड हिटिंग टेस्ट की। दोस्तों इसमें प्रतिभागी की ड्रिबलिंग एंड हिटिंग की एबिलिटी को मापने के लिए कॉलेज छात्रों के लिए बनाया गया। इस परीक्षण को पूरा करने के लिए हॉकी फील्ड की आवश्यकता होती है। इसमें टेस्ट एरिया कैसे बनाया जाता है, तो सबसे पहले 10 फीट लंबी एक रेखा खींचेंगे जो प्रारंभिक लाइन होगी। फिर बहत्तर फीट की दूरी पर प्रारंभिक लाइन के समानांतर लाइन पर फिनिश लाइन खींची जाएगी। फिर दोनों लाइनों के बीच आठ आठ फीट की दूरी पर कोफ यानी कि अवरोध रखी जाएंगी, बाधाएं रखी जाएंगी। अब बात करते हैं इसकी टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि टेस्ट प्रक्रिया पर। तो सबसे पहले खिलाड़ी प्रारंभिक रेखाओं के पीछे हॉकी स्टिक और बॉल को लेकर खड़ा हो जाता है। फिर गो का संकेत मिलने पर खिलाड़ी हॉकी स्टिक से गेंद को ड्रिबल करते हुए जिगजैग पोजीशन में प्रारंभिक रेखा से अवरोधों को पार करते हुए अंतिम रेखा तक जाएगा। फिर वहां से अंतिम रेखा से गेंद को एकदम से प्रारंभिक रेखा की तरफ हिट करेगा। यदि गेंद वहां तक नहीं जाती है या बीच में ही रुक जाती है तो खिलाड़ी दौड़ कर जाएगा और गेंद के पास फिर से हिट करेगा प्रारंभिक रेखा की तरफ। यानी गो का संकेत देते ही प्रतिभागी का समय शुरू कर दिया जाता है और स्टॉप वॉच स्टार्ट कर दी जाती है। जैसे ही गेंद प्रारंभिक रेखा को पार करती है, स्टॉप वॉच रोक दी जाती है। खिलाड़ी को एक चांस दिया जाता है। स्कोरिंग कैसे की जाती है? प्रतिभागी जितने समय में गेंद को प्रारंभिक रेखा से अंतिम रेखा तक पहुंचाता है और पहुंचकर उसे वापस फिर प्रारंभिक रेखा, रेखा की ओर हिट करता है और उसके पार पहुंचाता है, तो उसके बीच जितना समय लगता है वही उसका स्कोर कहलाता है। जिस खिलाड़ी का समय जितना कम होगा उसका बेस्ट स्कोर होगा।
तो दोस्तों ये था आपका HockeySkillTest के अंतर्गत दो टेस्ट आइटमों के बारे में। तो आई होप कि दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आया होगा इसको कब बनाया गया था, कौन कौन से टेस्ट आइटम है, इन टेस्ट आइटमों के अंदर कितने टेस्ट आइटम आते हैं, ये आपको याद रखना विशेष जरूरी है। तो दोस्तों जितने भी स्किल टेस्ट थे सब समाप्त हो गया, सभी स्किल टेस्ट के बारे में मैं बता चुकी। एंड दोस्तों टेस्ट एंड मेजरमेंट से लगभग सभी टॉपिक्स पूरे हो चुके हैं, जो भी बचे हैं उसको ही मैं पूरा कर दूंगी। उसके अलावा जो भी अभी एनाटॉमी फिजियोलॉजी से टॉपिक्स बचे हुए हैं एंड दोस्तों हेल्थ एजुकेशंस से जितने भी टॉपिक्स बचे हुए हैं एंड डिजीज के अंदर यानी रोगों के अंतर्गत जो भी टॉपिक्स बचे हुए हैं उन सभी टॉपिक को पूरे डिटेल में बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप। एंड दोस्तों जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सीरीज हैं वो डेली बेसिस पे आता रहेगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।